तो हेलो Friends, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है Infinix Smart 8 HD mobile phone. ये हमारा जो फ़ोन है ये 4G है और इसके अंदर आज हम करने वाले हैं Gamplay हमारे पबजी का। तीन जी बी रैम, चौंसठ जी बी रोम के साथ हमारे ये फ़ोन आता है और देखेंगे इसके अंदर कैसा क्या हमारा B G M I PUBG game play work करता है। तो फटाफट चलते हैं वीडियो की ओर और देख लेते हैं कैसा इसके अंदर Gamplay मिलता है। तो चलते हैं वीडियो की ओर। उससे पहले आप वीडियो कर लीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। तो चलते हैं वीडियो की ओर।
तो Friends जैसा कि आप देख सकते हैं हम आ गए हमारे फ़ोन के अंदर और करेंगे आज हम इसी फ़ोन के अंदर bgmi test और देखेंगे कैसी क्या क्वालिटी हमें मिल जाती है, देखेंगे कैसा Gamplay होता है इस वीडियो में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं मेरे फ़ोन को कर लेता हूं एक्टिव। उससे पहले मैं बता दूं इसका जो प्रोसेसर है वो आपको यूनिसोक टी सिक्स ज़ीरो सिक्स का आपको जो इसमें प्रोसेसर मिल जाता है, जो काफ़ी नया प्रोसेसर है। तो इस हिसाब से मुझे लगता है कि थोड़ा लैग वगैरह के इश्यूज आपको मिल सकते हैं इस फ़ोन के अंदर। बाकी हम हमारा जो है बीजीएमआई एक्टिव कर लेंगे, साथ में हमने फ्री फायर भी इंस्टॉल कर रखा है, उसकी वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में बना देंगे, तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा इस चैनल पर। तो फटाफट हमारा जो है बीजीएमआई उसे एक्टिव कर लेते हैं। बीजीएमआई को एक्टिव कर लिया है, थोड़ा सा वीडियो को करेंगे फास्ट फॉरवर्ड और देख सकते हैं करीब एक से डेढ़ मिनट के अंदर आपका जो बीजीएमआई है पबजी वो एक्टिव हो जाएगा। एक्टिव होने के बाद देख लेंगे हमारा जो पबजी है वो किस ग्राफिक्स में सपोर्ट करता है। तो नीचे के डॉट को क्लिक कर दिया है, सेटिंग के ऑप्शन में आ गए। सेटिंग के ऑप्शन के सेक्शन में आने के बाद आपके जो ग्राफिक्स का सेक्शन है वहां पर आ चुके हैं। तो ग्राफिक्स का सेक्शन देख सकते हैं स्मूथ, बैलेंस और आपका जो है एच डी अभी डाउनलोड हो रहा है, पर हम जो है स्मूथ पर ही प्ले करके देखेंगे कि स्मूथ में कैसा क्या वर्क करता है। और आपका जो एफ पी एस है हाई एफ पी एस पे भी हम रख देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम जो है इसे स्मूथ पर कर लेंगे और ग्राफिक्स जो है आपका वो नॉर्मल जो मीडियम है उस पर ही रहने देंगे और उसके बाद जो हमारा Gamplay वो करके देखें। Friends मैं इसके प्रोसेसर के बारे में आपको कुछ बता देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था यूनिसोक टी सिक्स ज़ीरो सिक्स का इसमें प्रोसेसर मिल जाता है, जिसमें आपको ट्वेल्व एन एम का चिपसेट भी मिलता है। यह एक ऑक्टा कोर चिपसेट है जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी फाइव में आता है। इसका एंटूटू का जो स्कोर था वो आपका दो लाख सैंतीस हज़ार एक सौ उनचालीस आपका इसमें आया था।
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर काफ़ी सारे फ्रेम ड्रॉप्स का सामना करना पड़ रहा है। इसके अंदर काफ़ी सारे फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिल रहे हैं। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं हम जो एक गेम है ये हार चुके हैं और इसका मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस में बताऊं तो इसके अंदर काफ़ी सारे फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिल रहे हैं, जबकि हमने एकदम बेसिक सेटिंग लो सेटिंग में Gamplay करके देखा है। इसके अंदर हमने स्मूथ पर मीडियम ग्राफिक्स पर प्ले करके देखा है, उसके बाद भी हमें इतने सारे फ्रेम ड्रॉप्स लैग वगैरह देखने को मिल रहे हैं। तो एक बार और हम इसके अंदर Gamplay करके देखते हैं कि हमारा जो सेकंड एक्सपीरियंस है वो कैसा होता है। तो हमारा जो Gamplay हम उसे एक्टिव कर दिया है और कुछ इन्फॉर्मेशन और हम आपको दे देंगे इस वीडियो के अंदर।
This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें काफ़ी सारे फ्रेम ड्रॉप का सामना करना पड़ रहा है। अभी तक देख सकते हैं एक भी किल भी नहीं हुआ है और अभी देख सकते हैं मैं आपको इस गेम के अंदर डिटेक्ट भी करने की कोशिश करूंगा कि कहां कहां फ्रेम ड्रॉप हो रहा है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूं, जैसे ही हम जंप कर रहे हैं और जब तक हम डाउन हो रहे हैं तब तक जो सामने वाला है वो हमें मार के भी चला जा रहा है। तो कुछ इस तरीके का फ्रेम ड्रॉप हो रहा है, मिसिंग हो जा रही है, जिस वजह से हमें पता ही नहीं चल पा रहा है और जो किलिंग वगैरह है वो नहीं हो पा रही है। जैसे अभी दिखाऊंगा मैं आपको, जैसे ही फ्रेम ड्रॉप होगा मैं आपको फिर से बता दूंगा।
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं ये एनिमी है, इसे देख सकते हैं हम किल करने की कोशिश कर रहे हैं और वो जस्ट आजू बाजू हो रहा है और हमारा बीच बीच में फ्रेम ड्रॉप हो रहा है और उस वजह से वो मिस हो जा रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी देखिएगा वो जो एनिमी है वो किस तरीके से सामने आ जाएगा। आप देख सकते हैं अब ये पीछे से आ गया है और हम फ्रेम ड्रॉप की वजह से हम दो तीन बुलेट जो फायर कर रहे हैं तब तक सामने से पाँच छः बुलेट बुलेट आके हमें लग जा रही है, जिसकी वजह से हमारे फ्रेम ड्रॉप की वजह से किलिंग वगैरह भी नहीं हो पा रही, खेलने में एकदम स्मूथली गेम नहीं चल रहा है, काफ़ी लैग के भी सामने करना पड़ रहा है। जैसे अभी देख सकते हैं सामने से किल कर रहे हैं और वो हमें मार चुका किल, हमने सिर्फ दो बुलेट्स ही हम फायर कर पा रहे हैं तब तक सामने से चार पांच बुलेट्स आ जा रही है। तो इस तरीके से जो है फ्रेम ड्रॉप हमें देखने को मिल रहा है, जो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। हम ये देख सकते हैं इसके अंदर भी फ्रेम ड्रॉप हो गया, वो स्लाइड होके गया। जब तक हम उधर मुंडी घुमा रहे हैं तब तक हमारा जो गेम है वो हमें सामने वाला जो सेकंड पर्सन है वो हमें किल कर देता है। तो देख सकते हैं इस तरीके का फ्रेम ड्रॉप का सामना करना पड़ रहा है हमारे इस फ़ोन में।
अगर आप ये फ़ोन गेमिंग के लिए लेना चाहते हैं, पबजी जैसे हाई डेफिनेशन गेमिंग के लिए, तो बिल्कुल भी ऐसी गलती मत करें क्योंकि आप सही से इसमें गेम वगैरह प्ले नहीं कर पाएंगे। नॉर्मली गेमिंग के लिए काफ़ी बढ़िया फ़ोन है, पर पबजी के लिए मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा।
Watch out! Marked a location.
अगर Friends आपको लगता है ये नेटवर्क की वजह से हो रहा है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये बिल्कुल भी नेटवर्क की कोई प्रॉब्लम नहीं है, नेटवर्क हमारे फुल है, बट जो ये प्रॉब्लम आ रही है ये इस फ़ोन के अंदर जो है गेमिंग इतनी अच्छे से नहीं वर्क कर रही है। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोन है वो बिल्कुल भी प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। इसके अंदर देख सकते हैं काफ़ी सारे इश्यूज़ आ रहे हैं, नेटवर्क में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी ये प्रॉब्लम आ रही है वो हमारे फ़ोन से रिलेटेड ही है, क्योंकि फ़ोन हमारा इतना हैवी गेम जो है वो नहीं प्ले कर पा रहा है। पर एक चीज़ अच्छी है, इसके अंदर आप Gamplay कर सकते हैं, चालू कर सकते हैं, पर अगर आप इसमें Gamplay करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होगा, फ्रेम ड्रॉप्स काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे, आपको इसके अंदर काफ़ी सारे लैग का सामना करने को मिलेगा। तो इस तरीके से इसके अंदर आप Gamplay कर सकते हैं। देख सकते हैं एक ही जगह फ्रेम रुक गया, कभी फ्रेम आगे नहीं बढ़ रहा, तो ये सारी प्रॉब्लम्स इसमें देखने को मिल रही हैं।
Marked a location.
बाकी Friends हमने इसके अंदर Gamplay वगैरह भी प्ले किया तो इसका जो सीपीयू जो आपकी पावर थी वो 92 तक गई थी। बाकी हमने इसमें काफ़ी देर तक Gamplay वगैरह करके भी देखा तो इसकी जो मैक्स टेम्परेचर गया था वो 42 डिग्री सेल्सियस गया था। इससे पता चलता है कि ये जो चिपसेट है गेमिंग के लिए नहीं है, नॉर्मली आप इस पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर आपको नॉर्मल गेम खेलना हो, जैसे आपको इसके ऊपर नॉर्मल गेम प्ले करना हो, टेम्पल रन, कैंडी क्रश वगैरह, या तो फिर आपका सबवे सफ़र, इस तरीके के गेम आप इसमें आराम से खेल सकते हैं। क्योंकि इसकी जो रैम है वो आपको इसके अंदर तीन जी बी की जो है इन बिल्ड रैम मिलती है और आपको जो तीन जी बी की वर्चुअल रैम मिलती है। तो ये जो छः जी बी बॉक्स पे लिखा हुआ आया है तो वो छः जी बी इस तरीके से आपको जो रैम है उसको डिवाइड कर दिया गया है। जो मेन रैम है जो आपके फ़ोन की वो तीन जी बी ही आपको मिलेगी और तीन जी बी जो है वो वर्चुअल रैम मिलेगी। और जो रैम है आपकी वो L P D D R four X मिलती है और आपको जो सिक्सटी फोर जी बी का आपको जो है, अ, स्टोरेज मिलता है, जो यू एफ एस 2.2 आपको मिल जाता है। इसमें आपको एंड्रॉयड वर्जन 13 मिल जाता है गो एडिशन का।
बाकी Gamplay तो काफ़ी अच्छा चला, क्योंकि हमने तो सोचा था इसमें Gamplay चलेगा ही नहीं, पर पबजी ये सपोर्ट कर रहा है। इसमें आप पबजी खेल तो सकते हैं पर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमों के साथ।
तो Friends आपको कैसा लगा हमारे इस मोबाइल फ़ोन के अंदर BGMI का Gamplay? आपको जैसा भी लगा हो अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। बाकी मैं अपना ओपिनियन बताऊं, तीन जी बी रैम और चौंसठ जी बी रोम में ठीक ठाक चल गया गेम, वो भी काफ़ी अच्छी बात है। बाकी आपके पास भी अगर ये फ़ोन हो तो अपना ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक आप वीडियो को कर लीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए, और हमारे चैनल से जुड़ जाइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।